तो गाइज आज के इस class में हम english के Book के madhyam से आपको जो है english पढ़ना सिखाएंगे और साथ साथ में जो है हम english से hindi में translate करना भी सिखाऊंगा। और आप जो है आज के इस class को last तक देखिएगा और प्रत्येक वर्ड्स को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको जो है पढ़ने के साथ साथ english लिखना भी आ जाए। तो चलिए class को शुरू करते हैं। तो story का नाम है a mother's love. यहाँ पे देखिए ये जो है ए, इसको ए चाहे अ दोनों में से कोई आप बोल सकते हो। तो देखिए यहाँ पे a mother's love, maa ki mamta. तो कहानी काफ़ी अच्छी है, maa ki mamta. तो चलिए यहाँ पे हम शुरू करते हैं। Mahua is a small village on the bank of the Punpun river. तो यहाँ पे देखिए Mahua is a small village on the bank of the Punpun river, यानी महुआ जो है एक छोटा सा गांव है जो पुनपुन नदी के किनारे बसा हुआ है। There lived a poor widow. देखिए विडो मीन्स होता है विधवा। There lived a poor widow, जहां एक गरीब विधवा रहती थी। हर नेम वाज सीता, जिसका नाम था Sita. She had only one son named Ratan. She had only one son, जिसका एक ही बेटा था और उसका नाम जो है रतन था। Sita was very poor, Sita बहुत गरीब थी। But she loved her son very much. But मतलब लेकिन, she loved her son very much, वह जो है अपने बेटे से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। She wanted him to study and become a great man. वह चाहती थी कि उसका बेटा जो है स्टडी करे और एक बड़ा आदमी बन जाए। She used to work as a housemaid and grow vegetables in her backyard to pay for her son's studies.
वह जो है used to work as a housemaid, वह जो है हाउसमेड मीन्स होता है घर की दाई जो किसी दूसरे के घर पे काम करती है। वह जो है किसी दूसरे के घर पे काम करने लगी एंड और grow vegetables in her backyard to, मतलब वह जो है अपने घर के पीछे सब्जी उगाने लगी। किसके लिए? अपने जो है pay for her son's studies, ताकि उसका बेटा जो है पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बने। It was a hard work, वह जो है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करती थी, यानी बहुत ज़्यादा मेहनत करती थी। बट शी नेवर कंप्लेन्ड, लेकिन वह जो है कभी भी शिकायत नहीं की। अनफॉर्चुनेटली मतलब बदकिस्मती से Ratan was never interested in his studies. Unfortunately मतलब बदकिस्मती से रतन जो था वो कभी भी अपने पढ़ाई में रुचि नहीं लेता था, यानी इंटरेस्टेड नहीं था पढ़ाई में। ही लेफ्ट स्कूल मिडवे, वह जो है अपने स्कूल से मिडवे मतलब हाफ टाइम में, वो लंच के समय में ही स्कूल से भागकर आ जाता था। सीता वाज वेरी सैड, यह सब देखने के बाद जो है सीता बहुत उदास यानी दुखी थी। She had some silver bangles, उसके पास जो है कुछ चांदी के चूड़ियाँ थी। She sold them and opened a small shop for Ratan, और वह जो है उस चूड़ी को बेच देती है और रतन के लिए एक छोटा सा दुकान जो है ओपन कर देती है, यानी शॉप जो है ओपन कर देती है। Ratan was good at business and sold many things of general use. Ratan जो था बिजनेस में काफ़ी अच्छा था और sold many things of general use, वह जो है जो जनरल यूज में आता है उन सभी वस्तुओं को अपने शॉप में बेचने लगा। ग्रेजुअली मतलब धीरे धीरे ही वाज एबल टू, वह जो है धीरे धीरे योग्य हो गया।
save some money. वह जो है धीरे धीरे योग्य हो गया कुछ पैसे बचाने के लिए। When Sita saw that his business had grown, जब सीता जो है देखी कि उसका बिजनेस ग्रो होने लगा, शी गॉट हिम मैरिड, तब वह जो है उसकी शादी कर दी। Ratan was very happy with his wife. Ratan जो था वो बहुत खुश था अपने पत्नी के साथ, जिसका नाम था Bela. But he started neglecting his mother. लेकिन वह जो है अपने माँ को अनदेखा करना शुरू कर दिया। Sita helped Bela with cooking, washing and other household work. Sita जो थी बेला की मदद करने लगी खाना बनाने में, कपड़े साफ करने में और घर की जो छोटी मोटी काम था उसमें भी हाथ बटाने लगी। After a year Bela gave birth to a son. After a year यानी एक साल बाद बेला जो है एक बेटे को जन्म देती है। Sita was very happy to have a grandson. Sita जो थी बहुत खुश हुई अपने पोते को पाकर। She doted on the child and sang many songs to him every day. She doted on the child, वह जो है डोटेड मतलब गोद में, वह जो है बच्चे को गोद में लेकर एंड सैंग मेनी सॉन्ग्स, और वह जो है बहुत सारे गीत गाती थी प्रत्येक दिन। यानी जो बच्चा था उसका जो पोता था उसको जो है अपने गोद में लेकर प्रतिदिन गीत गाया करती थी। But Sita's health began to fail day by day. But मतलब लेकिन, सीताज हेल्थ, सीता की जो स्वास्थ्य था वह जो है बिगेन मतलब शुरू हुआ, to fail day by day यानी उसका स्वास्थ्य जो था डे बाय डे बिगड़ने लगा। Ratan had no time for her. Ratan के पास जो है उसके लिए टाइम नहीं था।
He did not take her to any doctor, जिसके वजह से वह जो है किसी डॉक्टर को दिखा नहीं पाता है। वंस, एक बार, इट रेन्ड हेविली। वंस मतलब एक बार जो है बहुत तेज बारिश होती है। The water of the Punpun river entered the village. The water of the Punpun river enter the village. Punpun river का जो पानी था वो जो है गांव में प्रवेश कर गया। The flood washed away many animals, trees and houses. The flood यानी बाढ़ जो था अपने साथ जो है बहुत सारे जानवर, पेड़ों और घरों को दहा ले गया, यानी अपने साथ जो है पानी के साथ बहा ले गया। The people were forced to leave the village. वहाँ के जो लोग थे उन्हें वो जो है गांव छोड़ने के लिए फोर्स करने लगे। Ratan's house was on high land. Ratan का जो घर था वो ऊंची जमीन पे था। But it was surrounded by water. लेकिन उसके घर के चारों तरफ जो था पानी भरा हुआ था। His shop was damaged and the roof of his house leaked. उसका दुकान जो था डैमेज हो गया था और उसके घर का जो छत था वो लीक हो गया था, यानी छिद्र बन गया था उसके घर के छत में। आफ्टर हिज मैरिज, उसके शादी के कुछ दिन बाद Ratan had given Sita a small cot outside the house to sleep. उसके शादी के बाद यानी रतन का जब शादी हुआ उसके बाद जो है रतन जो है सीता को एक छोटी सी चारपाई यानी कॉट में होता है खटिया या चारपाई दिया था। Outside the house to sleep यानी घर के जो बाहर था उसमें सोने के लिए एक चारपाई दिया था। And he lived inside with his wife, और वह जो है अपने पत्नी के साथ घर के अंदर सोता था। One night when he came back to his house, वन नाइट एक रात, when he came back to his house, जब वह अपने घर आता है, he found Sita shivering and coughing. He found मतलब वो देखता है, Sita shivering and coughing, Sita जो है कांप रही है और साथ साथ में खांस भी रही है। बट ही रिमेन्ड, लेकिन वह जो है अनदेखा कर दिया, साइलेंट, और वह जो है अनदेखा कर दिया और चुपचाप रह गया, कुछ बोला नहीं। He went inside his small room, वह जो है अपने घर के अंदर छोटे से रूम में जाता है। And found that Bela was sleeping with the child in her arms. वह जो घर के अंदर जाता है और देखता है कि Bela was sleeping with the child in her arms, वह जो है सोई हुई है और उसके बाह पे यानी उसके हाथ पे उसकी बच्चा जो है, जो चट, जो छोटा सा बच्चा है वो सोया हुआ था। द बेड वाज वेट, जो बिस्तर था वो सभी भीग चुका था। सडनली अचानक, it thundered and it began to rain, अचानक जो है बादल घिर गई और बारिश शुरू हो गई। The roof leaked and the child started crying, जो छत था वो पानी उसके अंदर से नीचे गिरने लगा और जो बच्चा था वो चिल्लाना शुरू कर दिया। Bela got up and covered the child with her sari. जब बच्चा रोने लगा तो बेला जो है जगी और covered the child with her sari, और बच्चे को जो है अपने साड़ी से ढक दिया। हर क्लॉथ्स वेयर वेट, उसकी साड़ी कपड़े जो थी भीग गई थी। Ratan had a strange feeling, यह सब देखकर रतन को अजीब सा लग रहा था। He was moved deeply to see this sight. He was moved deeply to see this sight. वह जो है यह सब देखने के बाद गहराई में चला गया।
This reminded him of his childhood days, और उसे जो है अपनी बचपन की यादें आने लगी। He instantly went to his mother, वह जो है फौरन अपने माँ के पास गया। माँ प्लीज़ फॉरगिव मी, और माँ के पास जाने के बाद जो है कहता है माँ प्लीज़ फॉरगिव मी, प्लीज़ माँ मुझे माफ़ कर दो। I have been very unkind to you, मैं जो था आपके लिए बहुत निर्दयी रहा। I forgot my duty, मैं जो है अपने कर्तव्य को भूल चुका था। I don't know what to say, मैं नहीं जानता कि मैं क्या कह रहा हूँ। रतन सेड सॉबिंग, रतन रोते हुए कहा। On hearing Ratan's voice, Ratan की आवाज़ सुनकर Bela came out on to the veranda. Ratan जो है रोते हुए अपने माँ से माफ़ी मांग रहा था, तो उसकी आवाज़ सुनकर बेला जो है अपने बरामदे में आई। She saw Ratan in Sita's arms, और उसने देखा रतन इन सीताज आर्म, उसका जो पति रतन था अपनी माँ सीता के बाहों में रो रहा था। बोथ वेयर वीपिंग, वह जो है दोनों बैठकर सीता के पास सीता के बाहों में रोने लगे। सीता सेड, सीता कही, don't cry my child, Sita ने जो है बोला डोंट क्राई माय चाइल्ड, मेरे बच्चे तुम लोग मत रो। How can a mother be angry with her own son, और वह जो है अपने बच्चों को चुप कराते हुए कहती है क्या एक माँ अपने बच्चों से नाराज हो सकती है? You have all my blessing and love, तुम सभी के साथ जो है मेरा आशीर्वाद हमेशा था और प्यार भी हमेशा था। At this Bela's eyes were also filled with tears. At this, इस बात को सुनकर बेलाज की आई यानी बेला की जो आंखें थी वो आंसुओं से भर गई। She went near them and sat down, और वह जो है उसके नज़दीक गई और उसके पैरों में गिर गई।
और गिरकर माफ़ी मांगने लगी। It was a happy family reunion. और इस तरह से जो है सीता उन दोनों को माफ़ कर देती है। माफ़ करने के बाद जो है फिर से एक बार सभी फैमिली खुशी पूर्वक एक साथ रहने लगते हैं। तो गाइज आज के इस english reading practice में बस इतना ही। आज का class कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आज के इस class को लाइक करके अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप जो है नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को ऑन करके हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए ताकि मैं जब भी class कराऊं तो उसका नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपके मोबाइल पर मिलता रहे। जय हिंद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट english के class में।